हेलो गाइज तो फिछले एपिसोड में हमने देखा हनपे जनरल के महल में आया था उसके साथ वेजवांग भी आया था हनपे ने जनरल को एक खेल बताया था अब आगे एपिसोड की शुरुआत उसी सीन से शुरू होती है हनपे लड़कियों को कहता है इन लख्डियों पर नमबर लिखे हुए है जिसको जो नमबर मिलेगा उसका वही क्रम होगा लड़किया लख्डिय निकालती है एक लड़की का नमबर पहला आता है तो वो डरने लगती है वो जनरल से कहती है जनरल में मरना नहीं चाथी पर जनरल कुछ भी नहीं कहते तो लड़की गुसे से हनफे को कहते है आपके पास कितने भयानक खेले मैं मरने से आपको क्या मिलेगा उसकी बात सुनकर हनफे असता है और कहता है दरसल इस खेल को खेलते समय करम बिल्कुल भी माइने नहीं रखता यह प्रस्तावे जो माइने की रखता है तो लड़की कहती है आप मेरा उपास कर रहे हनफे असता है और कहता है पहले विवेक्ति को जीवित रखने के लिए सब भी सिक्के दूसरे को देने चाहिए दूसरे को В die С kijken करना चाहिए यह सब तिसरे पर निर्वड़ करता है इस से पहले और दूसरे व्यक्ति के पास सुनने सिक्के होंगे जबकि तिसरे व्यक्ति के पास सो सिक्के होंगे यही एक मातरों पाए लेकिन क्या सित्य इसी नहीं होगी पहले व्यक्ति के पास निन्याने सिक्के दूसरे व्यक्ति के पास एक सिक्का और तिसरे व्यक्ति के पास जुरो सिक्का तबी वो लड़की कहती है पर अगर उन्होंने नहीं कहा तो हनपे दूसरे लेड़ी के पास आकर उसे कहता है तुमारा दूसरा नंबर है ना वो लड़की कहती है हाँ तो हनपे कहता है कलपना कीजिए अगर पहली लेडी मर जाती है तो आप दोनों ही बचेंगी उसके बाद सिर्फ आप दोनों बचेंगी और बाद में तीसरे लेडी को सिर्फ आप से असमत होना है उसके बाद आपको भी मरना होगा इससे तो अच्छा है कि आप पहले लेड़ी को प्रस्ताव के सुकार करें जिससे आपको एक सोने का सिक्का भी मिलेगा और आपकी जान भी बच जाएगी वो लेड़ी कहती है मैं सहमत हूँ इसके बाद हनपे तिसरे लेड़ी के पास आता है और उसे कहता है तीन में से दो सहमत है तो अब इससे कोई फरक ने पड़ता कि आप सहमत है या नहीं उसके बाद वो पहले लेड़ी को कहता है अब सभी निन्याने सुक्खे आपके है और आपकी जान भी बच गई तो पहली लेड़ी बहुत ही खुश हो जाती है और कहती है अगर यह सच है तो दुनिया सचमुच अद्बूत जग है तो जनरल कहते है प्रिंस आप तो सचमुच अच्छा मनोरण जंग करते है पर ऐसा लगता है कि प्रिंस खेल के अलावा कुछ और इशारा कर रहे थे आपका खेल तो शानदार था हाला कि आप एक जरूरी बात भूल गए हनद पे कहता है वो क्या है जनरल तब ही जनरल केते जिसके पास थाकत होती है वही जितता है ऐसा कहते है वो पास्ट वीड में आकर उसके तलवार को पहले लेड़ी के उपर रख देता है तो वो लेड़ी की डर जाती है तो जनरल केता है क्या तुम अब भी ये सोने के सिके लेना चाओगी पर हम देखते है कि वो लड़की बहुत ही डर गई होती है जनरल के पहर पढ़ते लगती है तो जनरल केते ताकत वर हमेशा नियमों को बदल सकते हन पे असने लगता है और केता है जनरल आप होशिया रही मैं आपसे एक मामले पर मारगदर्शन करना चाहूंगा जनरल केते बताओ क्या है तो हन पे केता है हन के कानून में लिखा है कि किसी भी बड़े आधिकारियों को कोई सजा नहीं मिलती और मेरे अंकल ने अपना अपराद कबूल कर लिया था पर फिर भी उन्होंने मौत की सजा नहीं दी जाती फिर भी उन्होंने आत्मत्या क्यों की होगी तो जनरल केते हाँ यह अजीब है पर उन्होंने खुद कहा था कि अगर किंग ने उन्हें सजा नहीं दी तो गोस्ट आर्मी ने जरूर उने मार देगी तो यह हान पे कहता है पर कुछ दिन पहले मुझे पता चला कि किसी ने उनके खाने में ज़र मिलाया था तो जनरल कहते क्या इसी बात है पर आपके अंकल तो कपके मर चुके है तो गवाई कौन देगा हान पे असता है और कहता है जनरल मेरा एक मित्र है जो चिकित सामें कुशल है उसने हाली में एक जादूई पावडर बनाया है जो हमारी मदद कर सकता है तो यह पावडर सिर्फ अंदेरे में ही काम कर सकता है तो एक सेव का अंदेरा करता है तो वो पाउडर चमकने लगता है वो बिलकुल उन गोस्ट आर्मी के ड्रेस की तरह ही चमक रहा था तो अब है हन्फे कहता है यह देखिये जनरल यह सबूत यही पाउडर हमें कातिल के उपर मिलेगा और इस से मुझे पता चला कि खजाना कहा छिपाया है हमें सिर्फ उसे वापस लाना है यह सुनकर जनरल चोक जाते है और कहते है प्रिंस आपने वास्तों में एक उत्कुष्ट प्रदर्शंग किया है मैंने आपके बहुत कुछ सिखा है क्यों ना आप कुछ दिन यही पर रुप रहे हम और चर्चा कर सकते ऐसे कहते ही जनरल तलवार लेकर हानफे की तरफ बढ़ने लगते तभी हानफे कहता है हमने पहले ही काफी दिर आपको परिशांग किया है अब और परिशांग करना उजित नहीं होगा तभी जनरल कहते है मेरी तलवार आपको किसी भी ऐसी चीज से इंकार नहीं करने देगी जिसे मैं स्विकार करता हूँ ऐसा केते ही जनरल अन्फे पराटया करते हैं पर वेजवांग ने उस अटेक को लगने से पेले ही रोक दिया था जन्रल अपनी पूरी ताकत लगा देते पर हम देखते हैं वेजवांग अपने एक ही हाथ से उन्हें रोक रहा था इससे हम वेजवांग की पावर का अदाज अलगा सकते हैं तो जन्रल असता है और रुक केता है थोड़ी देर पेले मैंने देखा कि आपका मित्र एक दम शान रहे हैं तो हानपे कहता है मुझे बाहर देखने की जरूरत नहीं है जनरल मैं अलविदा लेता हूँ ऐसा के कर वो चले जाते हैं सामने जांगलियांग खड़ा होता है और वो तिनों कई पर जाने लगते हैं हमारा सिंसिप्ट होता है हम देखते हैं एक पहाड़ी पर हनपे जर्ण विजवांग और मिच जुन्हों बेठे वे होते हैं मिच जुन्हों हनपे से फुषते हैं हम यह आगि हनपे कहता है यह अच्छी जगह है शोव देखने के लिए मिच जुन्हों क tipping केती है प्रिंस क्या आप मZA कर रहे हैं कौन करेगा शोव हनपे साइस लेकर रहा है क्योंकि उसने जनरल से कहा था कि खजाना कहा है वो मुझे पता है तो जनरल खजाने की जग बदलने के लिए सेनिक भीजने वाले जब कि सेनिक खजाना ढूंड लेंगे तब वेजवांग जाकर उनसे खजाना ले लेगा यही आनपे की पूरा प्लान है हम देखते हैं जनरल के महल का दरवजा खुलता है और बहुत सारे सेनिक कही जाने लगते तब ही मिजनु कहती है जनरल के सेनिक जा रहे है इसका मतलब यह प्रिंस की जी हुए के घर की आतरा ने उन्हें लुबाया है तब ही आनपे कहता है बाकी शो में मुझे आपकी करने लगता है इसके साथ हमारा एपिसोड भी यही पर खतम होता है